हेलो दोस्तों, हम अपने मैथ्स प्रैक्टिस की क्लास में KIRAN PUBLICATION की बुक सॉल्व कर रहे थे और उसमें हम एवरेज चैप्टर कर रहे थे। तो लास्ट क्लास में हम एवरेज चैप्टर के टाइप एट पूरे कर चुके थे और आज से हमें टाइप नाइन के क्वेश्चन करने हैं। तो आइए टाइप नाइन के क्वेश्चन करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है हमारा कि the average salary per head of all the workers of an institution is sixty. ठीक है, सभी वर्कर्स की एवरेज सैलरी कितनी है? Sixty. The average salary of twelve officers is four hundred and the average salary per head of the rest of the employee is fifty six. दो टोटल नंबर ऑफ इंस्टीट्यूशंस बताने। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को हम एलिगेशन मेथड से करते हैं। देखिए ट्वेल्व ऑफिसर्स, ठीक है, ट्वेल्व ऑफिसर्स है, इसकी एवरेज सैलरी कितनी बोल रहा है क्वेश्चन में? फोर हंड्रेड। और एम्प्लॉयज़ कितने हैं एक्स, ये हमें मालूम नहीं है। ठीक है, लेकिन इनकी एवरेज सैलरी कितनी बोल रहा है? फिफ्टी सिक्स। और सभी की टोटल एवरेज, टोटल लोगों की एवरेज सैलरी कितनी बोल रहा है? तो ये बोल रहा है सिक्सटी। अब यहाँ पर हम एलिगेशन लगा देते हैं। तो देखिए बड़े में से छोटा जाएगा, यहाँ चार बच रहे, यहाँ बड़े में से छोटा जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा? तीन सौ चालीस। ठीक है, तो अगर हम देखिए यहाँ पर क्या है, इसका मल्टीपल देखें तो ये चार का रेशियो ले, ये रेशियो भी ले सकते हैं हम, तो रेशियो छोड़ दीजिए, ऐसे ही करते हैं। ये देखिए इसका वैल्यू हमें क्या दिखा रहा है, ये चार की वैल्यू हमें कितने ऑफिसर से बोल रहा है, तो ये चार की वैल्यू बोल रहा है यहाँ पर ट्वेल्व। ठीक है, यानी कितना, थ्री टाइम्स। ठीक है, तो अगर हम इसका थ्री टाइम्स करेंगे तो यहाँ पर हमें एम्प्लॉयज़ की वैल्यू मिल जाएगी। थ्री टाइम्स करेंगे तो ये हमारी कितनी आएगी एम्प्लॉयज़ की वैल्यू, ज़ीरो और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन थ्री थ्री ज़ा नाइन और टेन। ठीक है, वन ज़ीरो टू ज़ीरो एम्प्लॉयज़। तो क्वेश्चन में क्या पूछा था कि टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ कितने हैं, तो देखिए ये होगा वन ज़ीरो टू ज़ीरो, तो ये एम्प्लॉयज़ प्लस ये ट्वेल्व एम्प्लॉयज़, तो ये टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हमारे कितने हो रहे हैं, वन ज़ीरो थ्री टू। ये हो गया हमारा आंसर, इतने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ थे। तो ऐसे क्वेश्चन को हम एलिगेशन से कर देते हैं। थैंक यू। आइए हम क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्या बोल रहा है कि the average monthly expenditure of a family for the first four month is two five seven zero. अच्छा, शुरू के जो चार महीने, ये देखिए ये मंथ है, शुरू के चार महीने में एवरेज एक्सपेंडिचर कितना था, टू फाइव सेवन ज़ीरो। ठीक है, उसके बाद बोल रहा है for the next three month, अच्छा अगले तीन महीने के लिए एवरेज एक्सपेंडिचर कितना था, टू फोर नाइन ज़ीरो। ठीक है, उसके बाद and for the last five month, और बाद के जो पाँच महीने बचे उसके लिए एवरेज एक्सपेंडिचर कितना था, तो ये था थ्री ज़ीरो थ्री ज़ीरो। ठीक है, ये क्वेश्चन में हम बोल रहे हैं और हमें सेविंग दी है क्वेश्चन में। ठीक है, सेविंग अभी हम रोक लेते हैं। तो देखिए ये एवरेज एक्सपेंडिचर, अगर हम टोटल एक्सपेंडिचर निकालेंगे साल भर का, तो हमारा टोटल एक्सपेंडिचर कितना आएगा, ये फोर को टू फाइव सेवन ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आएगा हमारा, ये आएगा हमारा वन ज़ीरो टू एट ज़ीरो। ठीक है, उसके बाद इसमें प्लस कर देंगे, इसका टोटल एक्सपेंडिचर, टोटल एक्सपेंडिचर कितना होगा हमारा तीन महीने का, तो होगा सेवन फोर सेवन ज़ीरो। ठीक है, उसके बाद ये पाँच महीनों का एक्सपेंडिचर कर देंगे हम, तो ये कितना आएगा हमारा वन फाइव वन फाइव ज़ीरो।
ठीक है, one five one five zero. तो ये हमारा क्या हो गया, साल भर का एक्सपेंडिचर हो गया। इस, इसको जब हम ऐड करेंगे तो ये हमारा कितना होएगा, पूरा ये हमारा हो जाएगा बत्तीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। ये हो गया हमारा टोटल एक्सपेंडिचर। और हमें टोटल इन, वो, सेविंग्स भी दी है साल भर की। साल भर की सेविंग्स क्या है, तो ये फाइव थ्री टू ज़ीरो। तो जब हम इसे दो, इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये हमारी साल भर की टोटल इनकम निकल आएगी, ठीक है। तो टोटल इनकम हमारी कितनी निकलेगी, ये अड़तीस हज़ार दो सौ बीस। अब एवरेज पूछा है क्वेश्चन में, एवरेज के लिए क्या करते हैं हम, डिवाइड करते हैं जितने नंबर ऑफ ईयर्स हो। तो एक साल में कितने बारह महीने होते हैं, तो हम इसे बारह से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इसके बाद जब हम डिवाइड करने की जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू आएगी हमारी थ्री वन एट फाइव। और बस यही हो गया हमारा आंसर जो एवरेज इनकम पूछी थी क्वेश्चन में। आइए हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या बोल रहा है कि a man spends eighteen hundred monthly on an average for the first more month. अच्छा, शुरू के चार महीने में एवरेज एक्सपेंडिचर उसने कितना करा, अट्ठारह सौ पर मंथ, ठीक है। And for two thousand monthly for the next eight month, और अगले आठ महीनों के लिए उसने कितना खर्चा करा एवरेज, दो हज़ार रुपये, ठीक है। और उसकी सेविंग क्वेश्चन में दी हुई है और एवरेज मंथली इनकम पूछी है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन की तरह एकदम सेम है। यहाँ पर हम करेंगे ये कितना आएगा, अट्ठारह से ये टोटल एक्सपेंडिचर निकालेंगे तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ये कितना होगा, जीरो जीरो अट्ठारह चौके बहत्तर, यानी कि seven thousand two hundred plus ये आठ महीने कितना होगा, आठ दूनी सोलह, सोलह हज़ार, ठीक है। टोटल एक्सपेंडिचर हमारा कितना हो रहा है, ये देखिए ज़ीरो ज़ीरो टू और तेईस हज़ार दो सौ, ठीक है, तेईस हज़ार दो सौ ये आ गया हमारा क्या साल भर का टोटल एक्सपेंडिचर। अब इस तेईस हज़ार दो सौ में जो हमें सेविंग्स दी हुई है क्वेश्चन में, ठीक है, क्वेश्चन में सेविंग्स गिवन है, क्वेश्चन में साल भर की सेविंग्स तो ये हो गई छप्पन सौ, इसको ऐड कर देंगे तो ये वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तो ये वैल्यू हमारी हो जाएगी अट्ठाईस हज़ार और आठ सौ, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। अब उसमें क्या है, ये तो हमारी टोटल इनकम आ गई, उसने पूछा एवरेज क्या होगा, एवरेज के लिए हम कुछ नहीं है ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे। फिर जब हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आंसर आएगा चौबीस सौ। तो बस एवरेज मंथली इनकम उसकी कितनी हो रही होगी, चौबीस ही हो रही है, ये हमारा आंसर है। ये अब हम क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या बोल रहा है कि the average salary, average daily income of seven man, eleven women and two boys is two fifty seven point five zero, ठीक है। सेवन मैन, ठीक है, मैन है ये, ये ऊपर लिख देता हूँ मैं, मैन सेवन है। उसके बाद वुमेन कितनी है, तो वुमेन बोल रहा है कि इलेवन वुमेन, उसके बाद क्या बोल रहा है बॉयज़, बॉयज़ कितने हैं, ट्वेल्व बॉयज़, ठीक है, टू, टू बॉयज़। इनकी जो एवरेज सैलरी है वो कितनी है, टू फिफ्टी सेवन। एक मिनट, ये चारों लोग देखिए, ये तीनों लोग कितने हो गए, ग्यारह और सात अठारह और दो बीस, यानी कि बीस लोग। बीस लोगों की एवरेज हमें क्या इनकम दी है, डेली इनकम, ये कितनी एवरेज इनकम दी है, two five seven point five zero, ठीक है।
Two four five seven point five zero eight average income दी। उसके बाद आगे क्या बोल रहा है कि if the average daily income of the man is ten more than that of the women and the average daily income of the women is ten more than that of boys, तो बताना है हमें मेंस की एवरेज इनकम क्या होगी, ठीक है। तो देखिए जो मैन की एवरेज इनकम है वुमेन से दस ज़्यादा है, तो हम क्या करते हैं इसे एक्स ले लेते हैं। इसकी एवरेज इनकम मान लीजिए मैन की एक्स है तो वुमेन की कितनी होगी, एक्स माइनस टेन, क्योंकि इससे दस ज़्यादा थी, ठीक है, तो इसकी दस ज़्यादा गई। और वुमेंस की बॉयज़ से भी दस ज़्यादा थी, तो इसका मतलब इसकी जो होगी एवरेज इनकम वो होगी एक्स माइनस ट्वेंटी, ठीक है। अब बस अब देखिए सॉल्व कर देते हैं हम, तो हम पहले इस साइड टोटल ले लेते हैं। ये टोटल कितना हो रहा है, सेवन एक्स प्लस ये eleven x minus one one zero, उसके बाद इसे प्लस करेंगे तो टू एक्स माइनस फोर्टी। और इस साइड जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारी वैल्यू कितनी आएगी, देखिए इस साइड जब हम टोटल लेंगे तो ये टोटल हमारा आएगा, अ, ये टोटल हमारा आएगा कि फाइव वन फाइव ज़ीरो। इसे सॉल्व करेंगे तो ये फाइव वन फाइव ज़ीरो, इस साइड का टोटल हमारा ये आया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो ग्यारह और सात अट्ठारह और दो बीस, यानी कि ट्वेंटी एक्स की वैल्यू माइनस ये कितना हो रहा है, देखिए माइनस का ये वन फिफ्टी, और इस साइड ये फाइव वन फाइव ज़ीरो। अब ये ट्वेंटी एक्स ये माइनस के इधर जाके प्लस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा फाइव थ्री डबल ज़ीरो, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारी कितनी निकल आएगी, ये ज़ीरो ज़ीरो काट देंगे, उसके बाद ये टू टू ज़ा और टू सिक्स ज़ा और टू फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, टू सिक्सटी फाइव, ये हमारे एक्स की वैल्यू आई। और एक्स हमने क्वेश्चन में क्या लिया था, जो मेंस की एवरेज इनकम थी वही हमने एक्स लिया था, तो बस एक्स की वैल्यू हमारी यहाँ आई, यानी कि यही हमारा आंसर हो गया। मेंस की एवरेज इनकम कितनी है, टू सिक्सटी फाइव। ये अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा क्या बोल रहा है कि the average expenditure of Ram for five days is one thirty. अच्छा, पाँच दिनों तक राम का एवरेज एक्सपेंडिचर कितना था, वन थर्टी, ठीक है। If his expenditure for the first four days, अच्छा ठीक है, तो देखिए इसमें क्या दिया है, पहला दिन मान लीजिए फर्स्ट डे, ये second day, third day, fourth day और फिफ्थ डे, ठीक है। ये हो गए हमारे पाँच दिन। इन पाँच दिनों में से चार की वैल्यू हमें दी है, बोल रहा है कि चार दिनों का जो एक्सपेंडिचर था वो कितना था, हंड्रेड, और दूसरे दिन था वन ट्वेंटी फाइव, तीसरे दिन था एट्टी फाइव और चौथे दिन था वन सिक्सटी, ठीक है। और पाँचवें दिन हमें नहीं पता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पाँचवें दिन का हमें वैल्यू निकालनी है, एक्सपेंडिचर कितना होगा, तो कुछ नहीं करना है, हमें बस सम कर देना है। देखिए जब हम इसका सम कर देंगे तो तेरह पन्ने कितना हो जाएगा, सिक्स फिफ्टी, और इसे जब हम जोड़ेंगे तो इसे ऐड करने के बाद आएगा सौ, दो सौ, तीन सौ, इस तरह से ऐड करा करिए, तीन सौ, चार सौ, तो ये चार सौ साठ और चार सौ सत्तर, चार सौ सत्तर हो रहा है, ठीक है। और ये प्लस एक्स भी रहेगा टोटल में, ठीक है, प्लस एक्स भी रहेगा। तो बस इसे हम अगर इसमें से हम माइनस कर देंगे तो हमारे बची हुई एक्स की वैल्यू निकल आएगी। तो बस इस सिक्स फिफ्टी में से फोर सेवेंटी को माइनस कर दीजिए तो ये बचेगा हमारा वन एट्टी, और यही हमारे हो गई फिफ्थ डे, डे की एक्सपेंडिचर की वैल्यू, यही हमसे पूछा था और यही हो गया हमारा आंसर।
आइए हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। सिक्स क्या बोल रहा है कि the average savings of Champak in five days is one sixty, if his savings for the first four days is rupees this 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 and this and what is this savings on. ये तो एकदम फिफ्थ क्वेश्चन की तरह, बस उसमें एक्सपेंडिचर की बात करी गई थी और इसमें सेविंग्स की बात करी है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए पाँच दिनों का एवरेज सेविंग कितनी बोल रहा है, पाँच दिनों की एवरेज सेविंग बोल रहा है वन सिक्सटी, ठीक है। उसके बाद first day, second day, third day, fourth day की दी है और फिफ्थ डे की हमें निकालनी है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट डे का हमारा एक्सपेंडिचर कितना दिया है वन फिफ्टी फाइव, सेकेंड डे का वन सेवेंटी, थर्ड डे का वन थर्टी फोर और फोर्थ डे का वन सिक्सटी एट, और फिफ्थ डे का हमें नहीं दिया तो फिफ्थ डे का हमें निकालना है, तो इसे हम एक्स ले लेते हैं, ठीक है। अब कुछ नहीं, इसमें भी सिंपली हम वही चीज़ करेंगे जो अभी हमने एक्सपेंडिचर वाले पिछले क्वेश्चन में करी थी, ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन में। तो इसमें क्या करेंगे हम, देखिए इसे सबसे पहले इसे मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे इसे, क्योंकि ये टोटल निकल आएगा हमारा। तो सोलह पंचे कितना होता है अस्सी, यानी ये हो गया आठ सौ। अब इस साइड हम इन सबको प्लस करेंगे, ठीक है, क्योंकि सम हमारे पास ऑलरेडी है, तो जब हम इन सबको प्लस करेंगे तब ये हमारी वैल्यू निकल कर आएगी सिक्स टू सेवन, ठीक है, और ये प्लस एक्स, तो बस एक्स की वैल्यू जो है इसे एट हंड्रेड में सिक्स टू सेवन माइनस कर देंगे तो एक्स की वैल्यू निकल आएगी, तो ये आएगी हमारी वन सेवेंटी थ्री, और यही होगा हमारा फिफ्थ डे की सेविंग और यही हमारा आंसर। आइए हम क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या बोल रहा है कि the average monthly income of P and Q is eight five double zero, ठीक है, पी प्लस क्यू की एवरेज मंथली इनकम कितनी है एट फाइव डबल ज़ीरो, ठीक है, and that of Q and R is six four five zero. अच्छा, क्यू और आर की एवरेज इनकम कितनी दी हुई है six four five zero, and that of P and R, अच्छा पी एंड आर की एवरेज इनकम कितनी दी हुई है हमें, तो सेवन थ्री डबल ज़ीरो, ठीक है। बस अब हमसे क्या पूछ रहा है कि क्यू की इनकम कितनी होगी, तो देखिए ऐसे हम कुछ नहीं करना है, हमें ये एवरेज इनकम दी हुई है, हम इसका सम निकाल लेंगे। सम कैसे निकालेंगे, सबके अपॉन में टू रहता है, टू रहता है, तो जब इस टू इसे इस एवरेज को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा टोटल निकल आएगा। देखिए इसे हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, इसे हम टू से करेंगे, इससे टू से करेंगे और इससे भी टू से करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इससे वैल्यू कितनी आएगी, ये वैल्यू आएगी डबल ज़ीरो, ये फर्स्ट वाले क्या आएगा हमारा सत्रह हज़ार, ठीक है। इसी तरह दूसरे वाले को सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारा बारह हज़ार नौ सौ, और इस तरह से तीसरे वाले को जब हम करेंगे तो ये आएगा हमारा डबल ज़ीरो और ये सिक्स और ये चौदह हज़ार छः सौ, ठीक है। तो ये हमारा सम निकल कर आ गया। अब यहाँ पर भी हम सम कर देते हैं, तो देखिए हम इसे सम करेंगे तो कितना है, पी दो बार है, क्यू दो बार है, आर दो बार है, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, टू कॉमन निकाल लेते हैं बाहर, और ये लिख सकते हैं हम P plus Q plus R, ठीक है। और इस तरह से हमारा टोटल कितना आया था, तो टोटल जब हम निकालेंगे, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा four four five double zero, ठीक है, four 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 five double zero आ गया। बस इस टू से इसको डिवाइड कर देंगे तो P plus Q plus R की वैल्यू हमारी कितनी आएगी, two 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 five zero, two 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 five zero, यानी कि बाईस हज़ार दो सौ पचास ये हमारे आगे तीनों का एवरेज इनकम, ठीक है।
और तीनों का सम आ गया। अब देखिए इसमें हमें क्यू निकालना है, क्यू निकालना है तो हमें पी और आर को बाहर निकाल के फेंकना पड़ेगा। तो पी और आर की वैल्यू हमारे पास सम कितनी है, चौदह हज़ार छः सौ। तो क्यू में से इस टोटल में से हम बाईस हज़ार दो सौ पचास में से अगर हम इस चौदह हज़ार छः सौ को माइनस कर दें तो ये हमारे क्यू की इनकम निकल आएगी, ठीक है। तो ये हमारा जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा सेवन सिक्स फाइव ज़ीरो, ये हमारा डिफरेंस यानी यही हो गया हमारा क्यू की वैल्यू। और इस तरह से अगर पी पूछा होता तो हम क्यू प्लस आर देखते, क्यू प्लस आर की वैल्यू कितनी है बारह हज़ार नौ सौ, इसको माइनस कर देते तो हमारे पी की वैल्यू निकल आती, और इसी तरह से आर की निकाल लेते। तो बस ये हो गया हमारा आंसर। तो हम क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि in a company there are only two types of employees, workers and officer. अच्छा, कुछ ऑफिसर्स हैं और कुछ वर्क वर्कर्स हैं, एक मिनट डब्लू, कुछ ऑफिसर्स हैं और कुछ वर्कर्स हैं, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है कि thirty five percent of the employees are officers, ठीक है। अच्छा, थर्टी फाइव परसेंट ऑफिसर जो हैं वो क्या है, और thirty five percent employees officer हैं, ठीक है। यानी कि थर्टी फाइव परसेंट लोग कितने ऑफिसर्स हैं, तो बचे हुए सिक्सटी फाइव परसेंट क्या होंगे हमारे वर्कर्स होंगे, ठीक है। And the average monthly salary of an officer is thirty nine thousand more than the combined average monthly salary of an employee. अच्छा ठीक है, तो एवरेज मंथली सैलरी एम्प्लॉयज़ की जो एवरेज ऑफिसर्स की एवरेज मंथली सैलरी जो है वो क्या है, टोटल के एवरेज से थर्टी नाइन थाउजेंड ज़्यादा है। तो इसमें कुछ वैल्यू दी नहीं है, तो हम क्या करते हैं, टोटल कितना होगा, एक्स होगी, मान लीजिए टोटल एवरेज सैलरी एक्स होगी, तो ऑफिसर्स की कितनी होगी, एक्स प्लस थर्टी नाइन थाउजेंड, है ना, ठीक है। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है कि जो वर्कर्स हैं और ऑफिसर्स हैं इनकी एवरेज सैलरी का डिफरेंस बताना है हमें। तो देखिए हमने इस टोटल एवरेज सैलरी को एक्स ले लिया, ठीक है। अब हम इसे एलिगेशन लगा देते हैं, एलिगेशन लगाएंगे हम, यहाँ पर वैल्यू कितनी आएगी हमारी, ये देखिए इस एक्स में से ये एक्स जाएगा, यानी ये आएगा हमारा थर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है, ये थर्टी नाइन थाउजेंड आ गया। और जब हम इसका रेशियो लेंगे तो रेशियो देखिए क्या हो रहा है हमारा, इसका हम जब ने रेशियो लिया तो सेवन इस टू थर्टीन ये हमारा रेशियो आ रहा है, यानी इस थर्टी नाइन थाउजेंड की जो वैल्यू है वो क्वेश्चन में कितनी दी हुई है, देखिए वो उसका तीन हज़ार गुना है, तीन हज़ार गुना। अगर हम इसका तीन हज़ार गुना निकालेंगे तो ये कितना आएगा हमारा, तीन हज़ार गुना मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, इक्कीस हज़ार, है ना, इक्कीस हज़ार। यानी कि ये वैल्यू बड़ी होगी, ये छोटी होगी, इसलिए एक्स माइनस इक्कीस हज़ार यहाँ पर होगा, ये वर्कर्स की एवरेज सैलरी होगी। तो बस डिफरेंस पूछा था हमसे, तो देखिए x plus thirty nine thousand minus करेंगे जब हम इसको तो ये कितना आएगा एक्स, और ये माइनस प्लस का हो जाएगा तो ये इक्कीस हज़ार, ठीक है। तो डिफरेंस क्या आएगा हमारा ऑफिसर और वर्कर्स की एवरेज सैलरी का, तो ये आएगा हमारा सिक्सटी थाउजेंड, और यही हो गया हमारा आंसर। तो ऐसे क्वेश्चन में जब क्वेश्चन दिया रहता है तो हम रेशियो लेके और एलिगेशन लेके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हमारा क्या बोल रहा है कि a workers average income for a week is one eighty, यानी सात दिनों की जो एवरेज इनकम है उसकी कितनी दी है वन एट्टी, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि ही earn rupees one one five two one two, एक सौ सत्तर, एक सौ पैंसठ, एक सौ पचासी और दो सौ पच्चीस फ्रॉम मंडे सैटरडे। अच्छा मंडे सैटरडे दे दिया, यानी कि Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे, सैटरडे तक की दी है। उसके बाद ये संडे नहीं दिया, ठीक है। तो इनकी सैलरी कितनी दी है देखिए, मंडे को कितनी उसे मिल रही है एक सौ पंद्रह, ट्यूसडे को दो सौ बारह, दो सौ बारह, ठीक है, और थर्सडे वेडनेसडे को एक सौ सत्तर, उसके बाद थर्सडे को वन सिक्सटी फाइव यानी एक सौ पैंसठ, फ्राइडे को एक सौ पचासी और सैटरडे को दो सौ पच्चीस, ठीक है। और संडे की हमें दी नहीं है, ठीक है। तो बस संडे की सैलरी पूछ रहा है हमसे, तो देखिए हम टोटल सम निकाल देंगे इसका। तो ये देखिए इसका जब हम सिम सम निकालेंगे तो सिंपली बस अट्ठारह इंटू सात कर देंगे, अट्ठारह इंटू सात हमारा कितना हो जाता है, तो ये हमारा हो जाता है वन टू सिक्स ज़ीरो, क्योंकि अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस होता है, ठीक है। उसके जब हम इन्हें इन्हें टोटल करेंगे तो ये हमारी टोटल वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगी वन ज़ीरो सेवन टू और प्लस का एक्स, ठीक है, क्योंकि संडे था, एक्स लिया था हमने, तो बस इसका डिफरेंस निकाल देंगे तो डिफरेंस हमारा कितना आएगा वन एट्टी एट, और यही होगी हमारे संडे की सैलरी और यही हो गया हमारा आंसर। तो हम क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्या बोल रहा है कि the weekly earning of a shopkeeper in February दो हज़ार इक्कीस आर. अच्छा हर हफ्ते की जो अर्निंग है देखिए तो कितनी है, पहले हफ्ते की इक्कीस हज़ार नौ सौ अस्सी, दूसरे हफ्ते कितनी हो गई बीस हज़ार पाँच सौ अस्सी, तीसरे हफ्ते कितनी हो गई इसकी एवरेज इनकम तो बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी, और चौथे हफ्ते की चौथे हफ्ते की इसकी इनकम कितनी हो रही तो बाईस हज़ार छः सौ सोलह, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि पर डे की मंथली इनकम निकालिए उसकी फरवरी की, ठीक है। तो देखिए एक हफ्ते में कितने होते हैं सात दिन, और ये चार बार यानी सात चौका अट्ठाईस, टोटल कितने अट्ठाईस दिन होते हैं। अगर हम अट्ठाईस दिन से इसके सम को भाग कर दें तो हमारी पर डे की इनकम निकल आएगी फरवरी की। तो बस इस सबको हम ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो ये हमारा आएगा eight seven five five six, बस इसे हम ट्वेंटी एट से अट्ठाईस से भाग कर देंगे तो बस ये हमारा आंसर कितना आएगा थ्री वन टू सेवन, और ये हो गई हमारी फरवरी की पर डे की इनकम, उसकी एवरेज इनकम। तो यही हो गया हमारा आंसर। आइए हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। थर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा कि the average salary of all the employees in a company is चौदह हज़ार and the average salary of पाँच टेक्नीशियन की जो एवरेज सैलरी वो अट्ठारह हज़ार है और बचे हुए लोगों की एवरेज सैलरी तेरह हज़ार दो सौ है। तो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बताने। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम एलिगेशन से कर देते हैं क्योंकि हमें क्या है कि एम्प्लॉयज़ देखिए टेक्नीशियंस मतलब जो टेक्नीशियंस हैं उन वो कितने हैं हमारे पाँच हैं ना, एक मिनट ऐसे करता हूँ, पाँच टेक्नीशियंस हैं, इनकी एवरेज सैलरी हमें दी हुई है, कितनी दी हुई है, अट्ठारह हज़ार, ठीक है। और बचे हुए कितने एम्प्लॉयज़ हैं हमें पता नहीं, तो इनकी एवरेज सैलरी लेकिन हमें दी हुई है कितनी, तेरह हज़ार दो सौ, ठीक है। और टोटल जो एम्प्लॉयज़ है उनकी एवरेज सैलरी कितनी दी हुई है, चौदह हज़ार। बस एलिगेशन लगा देंगे हम यहाँ पर, ये अट्ठारह हज़ार है, एलिगेशन लगा देंगे तो देखिए यहाँ पर ये कितना आ रहा है, चार हज़ार, और यहाँ से कितना बच रहा है, आठ सौ। जब हम इसका रेशियो निकालेंगे तो इसका रेशियो हमारा क्या आएगा, इसका रेशियो हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा वन इस टू फाइव, ठीक है, वन इस टू फाइव। अब इस वन की वैल्यू क्वेश्चन में कितने एम्प्लॉयज़ दी हुई है, इस वन की वैल्यू क्वेश्चन में ये देखिए फाइव एम्प्लॉयज़ दिए हुए, यानी कि ये फाइव टाइम्स है, तो इसका फाइव टाइम्स कितना होगा, इसका फाइव टाइम्स जब हम करेंगे तो ट्वेंटी फाइव होगा। बस टोटल एम्प्लॉयज़ हमसे क्वेश्चन पूछा था तो पच्चीस प्लस पाँच तीस, यानी कि फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव, ये कितना हो रहा थर्टी, टोटल थर्टी एम्प्लॉयज़ हैं कंपनी में, और ये हो गया हमारा आंसर। हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि there are six baskets green blue green red blue yellow black and white, ठीक है। Each basket has some rings, ठीक है। The average number of rings in all the six basket is thirty eight. अच्छा, छः बास्केट जो है ना उनमें एवरेज नंबर ऑफ रिंग्स कितना है, देखिए थर्टी एट है ना। If the blue basket is removed, यानी इस छः में से एक निकाल दी गई, ठीक है। The average of the remaining basket is, देखिए छः में से एक निकाल दिया यानी बची बास्केट कितनी है पाँच, ठीक है। और उन पाँच का एवरेज कितना दिया है क्वेश्चन में हमें थर्टी फोर है ना। तो पूछ रहा है कि जो ब्लू बास्केट निकली है उसमें टोटल कितने रिंग्स थे। देखिए इसमें हम अपने साइक्लिक मेथड लगा दीजिए, यहाँ पर कितना है ये माइनस फोर हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पर ये माइनस वन हो रहा है। इस सिक्स का मल्टीप्लिकेशन इस फोर से होगा यानी माइनस ट्वेंटी फोर, छः चौको चौबीस, और इस माइनस वन का मल्टीप्लिकेशन इस थर्टी फोर से होगा यानी ये कितना होगा माइनस थर्टी फोर। अब माइनस यानी कि निकली हुई चीज़ें हैं, तो जब हम इन्हें ऐड करेंगे तो कितना हो रहा है तीन और दो पाँच और चार और चार आठ, यानी टोटल फिफ्टी एट। तो जो ब्लू बास्केट थी वो फिफ्टी एट लेकर चली गई, ये नेगेटिव है ना, निकल गया। तो बस ब्लू बास्केट के रिंग पूछे थे उसने कितने होंगे, तो उसमें फिफ्टी एट रिंग्स थे और ये हो गया हमारा आंसर। आइए हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा क्या बोल रहा है कि in the month of March Dilip earned on an average of five zero one, ठीक है। तो देखिए मार्च के महीने में दिन कितने होते हैं, इकतीस दिन, इसका एवरेज कितना बोल रहा है वो फाइव जीरो वन, ठीक है। यानी कि अगर हम इसका टोटल निकालेंगे तो इसका टोटल हमारा कितना है वन फाइव फाइव थ्री वन, ये हमारा टोटल है, ठीक है, ये हमारा टोटल हो गया। अब इसके बाद बोल रहा है कि शुरू के अट्ठारह दिन for the first eighteen days, शुरू के अट्ठारह दिन का एवरेज कितना था, शुरू के अट्ठारह दिन का एवरेज जो बोल रहा है कि ये फोर नाइन फाइव, ठीक है। इसका टोटल कितना हो रहा है हमारा, तो इसका टोटल हमारा हो रहा है एट नाइन वन ज़ीरो, है ना, एट नाइन वन ज़ीरो। और उसके बाद क्वेश्चन बोल रहा है कि बाद के पंद्रह दिन का भी दिया है, पंद्रह दिन का कितना है पाँच सौ पाँच, यानी कि इसका टोटल कितना हो रहा है हमारा सेवन फाइव सेवन फाइव, ठीक है। तो ये देखिए अट्ठारह और पंद्रह ये हो कितना रहा तैंतीस, तैंतीस। अब यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा कि ये तैंतीस हो रहा है, लेकिन महीने में दिन तो इकतीस ही हैं, तो इस तैंतीस में इकतीस तो महीने के दिन होंगे, लेकिन दो दिन रिपीट करें, वो दो दिन कौन से होंगे, सेवनटीन्थ और एटीन्थ, क्योंकि बीच में पड़ रहा है ये, तो ये इनकी गिनती के डबल हो गई, ठीक है, क्योंकि शुरू के अट्ठारह और बाद के पंद्रह में काउंट हो गए। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि जो एटीन्थ नंबर है वो फिफ्टी वैल्यू उसकी ज़्यादा है, ठीक है, सेवनटीन्थ वाले से। तो अगर हम एटीन्थ को एक्स ले लें और इसे हम एक्स माइनस फिफ्टी ले लें तो ये आ रहा है हमारा, ठीक है। तो देखिए इस इकतीस दिन ये जो हमारा आ रहा है ना पंद्रह और अठारह का, ये कितना आ रहा है, ये तैंतीस दिनों का टोटल आ रहा है। तैंतीस दिन का टोटल हमारा कितना आ रहा है, ये वन सिक्स फाइव थ्री फाइव, ठीक है। तो अगर हम इस one six five three five और इसको माइनस कर दें, देखिए वन सिक्स फाइव थ्री फाइव, इसमें से हम अगर ये टू एक्स, टू एक्स, अब ये माइनस का साइन चेंज हो जाएगा, टू एक्स प्लस फिफ्टी, इस ये किसके इक्वल हो रहा है, हमारी ये वैल्यू हो रही है हमारी वन फाइव फाइव थ्री वन के इक्वल हो रही, ठीक है। तो देखिए ये प्लस फिफ्टी, फिफ्टी इसमें प्लस करेंगे और यहाँ जाकर जब हम इसे माइनस कर देंगे तो हमारी ये वैल्यू टू एक्स की, टू एक्स की वैल्यू हमारी ये कितनी आएगी, इसको उस साइड ले जाएंगे और यहाँ आकर इसमें से माइनस कर देंगे, है ना। तो ये हमारी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी वन ज़ीरो ज़ीरो फोर, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से हम निकालेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, टू फाइव ज़ा और टू ज़ीरो और टू टू ज़ा, ठीक है। तो ये एक्स की वैल्यू आ रही है हमारी फाइव ज़ीरो टू, और एक्स हमने क्या लिया था एटीन्थ, एटीन्थ क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि एटीन्थ की वैल्यू क्या होगी, तो ये हो गया हमारा फाइव ज़ीरो टू आंसर। आइए हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि the average salary of all the workers in a factory is तीन हज़ार, ठीक है। तो सभी वर्कर्स हैं फैक्ट्री में, उनकी एवरेज सैलरी कितनी है, तीन हज़ार, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि कुछ वर्कर्स में से बारह ऑफिसर हैं, यानी कि बारह ऑफिसर्स हैं, ठीक है, ये ऑफिसर्स हैं हमारे बारह, इनकी एवरेज सैलरी दी है, ये कितनी दी है हमें, बारह हज़ार, ठीक है, बारह ऑफिसर की बारह हज़ार दी है। और एवरेज सैलरी जो बची हुई, बची हुई कुछ एक्स वर्कर है, हमें मालूम नहीं कितने, उनकी एवरेज सैलरी हमें दी हुई है कितनी, दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ वर्कर्स पूछे तो देखिए इसमें हम एलिगेशन लगा देंगे, इसमें जब हम एलिगेशन लगाएंगे तो ये देखिए ये यहाँ से ये कितना सॉल्व होगा, ये कितना बचेगा यहाँ पाँच सौ, ये डिफरेंस, और यहाँ पर ये डिफरेंस कितना है, बारह में से तीन गए, यानी कि हो रहा आ, आ, आठ नौ, नहीं नौ हज़ार, एक दो तीन, नौ हज़ार, ठीक है। तो ये रेशियो हमारा कितना आ रहा है, ये रेशियो आ रहा है हमारा, ये दो हटा दिए, ये दो हटा दिए, ठीक है, और ये वन इस टू वन जा और ये एटीन, वन इस टू एटीन। अब ये जो वन है, इस वन की वैल्यू हमें कितनी दी है, ट्वेल्व दी है, यानी कि कितना ट्वेल्व टाइम्स है, ठीक है। तो जब हम इस एटीन में ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आएगा, ये देखिए अट्ठारह दूनी छत्तीस यानी छः और तीन अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस, यानी कि दो सौ सोलह। तो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ पीछे थे तो बारह ऑफिसर प्लस दो सौ सोलह अदर वर्कर्स, ये वैल्यू हमारी कितनी हो रही है, छः दो आठ, एक और एक दो और दो, दो सौ अट्ठाईस, यानी टोटल फैक्ट्री में कितने दो सौ अट्ठाईस वर्कर हैं। और ये हो गया हमारा आंसर।
तो इसी के साथ दोस्तों हमारे जो एवरेज का टाइप नाइन थे जो KIRAN PUBLICATION की बुक में दिए थे वो पूरे के पूरे सोलह क्वेश्चन दिए थे, तो ये हमने पूरे सोलह आज कंप्लीट कर लिए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में हमारा सिर्फ एक लास्ट टाइप बचा है, वो है टाइप टेन। और टाइप टेन के पूरे क्वेश्चंस करने के बाद वो फिफ्टी क्वेश्चंस हैं, तो उसमें हम दो पार्ट में करेंगे, पार्ट वन पार्ट टू में पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन। तो उन्हें करने के बाद हमारा एवरेज चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। और इसकी जो पीडीएफ है क्वेश्चंस की वो सभी मैं टेलीग्राम चैनल पर डालते जा रहा हूँ, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं आप अगर आपको पीडीएफ चाहिए क्वेश्चंस की दोबारा प्रैक्टिस करने के लिए। और इसके बाद हम नेक्स्ट प्रैक्ट-, नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, तो अगली क्लास में हम टाइप टेन करेंगे। और जो लोग भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें। Thank you.